Welcome friends in our YouTube channel solution of life. मैं Ajay Pandey आपके लिए लेकर आया हूँ krishi kanoon पर पूरी सॉल्यूशन। सरकार की क्या समस्याएँ और किसान क्यों परेशान है, हम शुरू करते हैं इसके साथ। चलिए अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। Thank you.
आइए जानते हैं इस नए कानून की पूरी एबीसीडी। सरकार ने कृषि सुधारों को लेकर यह तीन बिल पास किए गए हैं। 20 सितंबर 2020 को पार्लियामेंट में ये तीन bill, the farmer produce trade and commerce bill, second the farmers agreement of price assurance and farm services bill, and the last one the essential commodities bill. आइए इन तीनों को एक एक करके समझते हैं। Number one, farmer produce trade and commerce ordinance 2020। इस बिल के अंतर्गत एक देश एक कृषि बाजार बनाने की दिशा में ऐतिहासिक कदम माना जाता है। राज्य एपीएमसी सीमाओं के बाहर बाधा मुक्त राज्य के अंदर और एक राज्य से दूसरे राज्य में व्यापार करने की इजाज़त दी जाएगी। किसानों को अधिक विकल्प मिलेंगे, लागत कम होगी और उपज की बेहतर कीमत मिलेगी। निर्बाध व्यापार के लिए इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग कदम रहेगा। अब बात करते हैं कि क्यों किसान परेशान है, यानी कि यानी कि किसान अपनी उपज को देश में कहीं भी बेच सकता है, लेकिन किसान इस बात को लेकर परेशान है कि अगर कहीं सरकार Msp को ख़त्म तो नहीं कर देगी, लेकिन सरकार कह रही है कि Msp कभी भी ख़त्म नहीं होगी। दूसरा किसान इस वजह से परेशान है कि कहीं सरकार मंडियों को तो ख़त्म नहीं कर देगी। सरकार दावा करती है कि मंडियां ख़त्म नहीं होंगी, लेकिन फिर किसान दावा करता है कि ई नाम जैसे सरकारी पोर्टल का क्या, तो सरकार कहती है कि ई नाम ट्रेडिंग भी जारी रहेगी। अब बात करते हैं हम दूसरे bill, the farmers agreement on price assurance and farm services bill, जिसमें सरकार कहती है कि किसानों के शोषण को बिना डरे हुए डायरेक्टली जो कॉरपोरेटर्स हैं, जो आपके रिटेलर्स हैं या कॉन्ट्रैक्टर्स से जुड़ने का सक्षम मिलेगा। किसानों को आधुनिक तकनीकी और बेहतर इनपुट प्रोवाइड होगा, जिससे कई सारी जो खेती के टाइम पर लागत आती है वो कम होगी और उससे किसानों को दुगना फायदा होगा। बिचौलियों की भूमिका खत्म हो जाएगी। अब बात करते हैं कि नेशनल फ्रेमवर्क का प्रावधान किया गया है एग्रीकल्चर को लेकर, यानी कि किसान डायरेक्टली थोक खुदरा किसानों को क्वालिटी वाले बीज की आपूर्ति करना और यही नहीं फसल की स्वास्थ्य निगरानी भी किसान को मिलेगी। इसके साथ साथ किसानों को कर्ज की सुविधा और फसल बीमा की सुविधा भी देने की बात कही गई है इस बिल में। किसान लेकिन कॉन्ट्रैक्ट या एग्रीमेंट से किसानों का पक्ष कमजोर होने के लिए मानते हैं।
लेकिन सरकार कहती है कि कॉन्ट्रैक्ट करने की पूरी आज़ादी है किसान को, वो कुछ चाहें तो कॉन्ट्रैक्ट करें या ना चाहें तो कॉन्ट्रैक्ट ना करें। दूसरी बात यह है कि किसान को डर है कि फसल की कीमत वो अपने मन से तय नहीं कर पाएंगे, लेकिन सरकार कहती है कि किसान अपनी मर्जी से ही फसल के दाम तय करें और उसे बेच सकेंगे। फिर बात करते हैं कि किसान इस बात से परेशान है कि छोटे किसान किस तरीके से कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग करेंगे, जिसके लिए सरकार कहती है कि देश में दस हज़ार से ज़्यादा group farm, group production farm, farmer production groups बनाए गए हैं, जो कि छोटे किसानों को कलेक्ट करके एक बड़ी और सही दाम किसानों को दिलाएगी। आइए तीसरे बिल की बात करते हैं। ये एक बिल नहीं, एक संशोधन संशोधन है जो कि 1955 में द एसेंशियल कमोडिटीज़ एक्ट, जिसके अंतर्गत अनाज, दलहन, तिलहन, खाद, तेल और आलू, प्याज जैसी कई आवश्यक वस्तुओं को जरूरी वस्तुओं की लिस्ट से हटाने का प्रावधान है। ऐसा करने से जो कालाबाजारी है आवश्यक वस्तुओं की, ज़रूरी चीज़ों की, वो बंद हो जाएगी। लेकिन किसान अभी भी इस बात को लेकर परेशान है कि बड़ी कंपनियां ज़रूरी चीज़ों का स्टोरेज करेंगी और उन्हें परेशानी आएगी। लेकिन सरकार इससे कहती है कि फसल खराब होने की आशंका जो है वो दूर हो जाएगी, जिससे किसानों को फ़ायदा मिलेगा। अब बात करते हैं, किसान इस बात को भी लेकर परेशान है कि स्टोरेज से कालाबाजारी बढ़ेगी, धांधली होगी, जिससे जो उनकी कीमतें हैं वस्तुओं की वो बढ़ जाएंगी। लेकिन सरकार ये दावा करती है कि सरकार पर कीमतें काबू करने की शक्ति है। तो ये थे तीनों krishi kanoon जिनकी हमने पूरी एबीसीडी इस वीडियो के माध्यम से जानी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। जय हिंद।